Hello guys, welcome to my Technical M B C YouTube channel. Today I am going to show you in this video how to activate U A N number in mobile or laptops. You can easily activate your U A N number between five to six minutes. तो देखिए गाइस, मैं पूरा प्रोसेस में दिखाऊंगा आप लोग को, वीडियो को फुल देखना है तभी आपको पता चल जाएगा और एक्टिवेट किस तरीके से होता है। और यूएन नंबर अगर आपका जो कि EPFO का uan no activate नहीं हुआ है तो आप लोग पहले उसको एक्टिवेट करवाना चाहिए। You should must activate your U A N number before claim your E P F O money. तो गाइस आपको ये करवाना ही होगा अगर आपको EPFO का मनी बैंक अकाउंट में लेना है तो आपको एक्टिवेट करना होगा U A N number. U A N means universal account number होता है, जो कि आपको पता ही है ये सब। और जिसका अभी पीएफ है, पीएफ बहुत साल हो चुका है, तो उनके लिए बहुत काम आने वाला है ये वीडियो। जो लोग जानते हैं ठीक ही है, तो जो लोग नहीं जानते उनके उनके लिए ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आप भी नहीं जानते हो तो आप भी देख सकते हो और, आप, और इजीली आप लोग भी सीख सकते हो, आप भी इजीली सीख सकते हो। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रख दीजिए।
तो सबसे पहले गाइस आपको जाना है गूगल पर, ये आप लोग मोबाइल पर भी इजीली देख सकते हो और मैं जिस तरीके से आप लोग को सिखाऊंगा उसी तरीके से आप लोग करिए, आपका भी इजीली हो जाएगा। तो देखिए गाइस, गूगल पर सर्च कर देना है E P F O, simply E P F O लिख के सर्च कर देना है। तो simply E P F O लिख के सर्च कर देने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा W W dot E P F India dot gov dot in. तो देखिए गाइस, ये E P F India dot gov dot in ये इसका ऑफिशियल साइट है और एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जो कि EPFO का फुल मीनिंग है। तो गाइस इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद देखिए गाइस आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अभी आपको यह में देखने को मिल रहा है EPFO का इंटरफेस। और अभी क्या करना है, यहाँ में यहाँ में आपको बहुत सारा ऑप्शन, बहुत सारा आपको देखने को मिलेगा, बट आपको यहाँ में मैं जिस जगह पर जाऊंगा, जिस जगह पर लेके जाऊंगा, आप लोग भी उसी तरीके से देखिए और सिंपली देखने के बाद आपको उसी तरीके से क्लिक करना है और आप भी इजीली कर सकते हो। तो देखिए गाइस, वीडियो को स्किप मत करिए क्योंकि गाइस आपको अगर पता नहीं है तो आपको सीखना ज़रूरी है।
तो सबसे पहले देखिए guys, online claim member account transfer, तो आपको यहाँ में जाना होगा। Online claims member account transfer पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद देखिए गाइस, अभी पीएफ जिनका भी है, EPFO जिनका भी है पीएफ, तो उनका अगर एक्टिवेट हुआ है तो गाइस यहाँ में इंटर uan no और उसके बाद पासवर्ड, ये पासवर्ड देना देना है और उसके बाद ये कैप्चर यहाँ में फिल कर देना है। उसके बाद साइन इन पर सिंपली साइन इन करके आप लोग अपना जो भी है क्लेम कर सकते हो, अपना पीएफ withdraw कर सकते हो। तो ये है जिनका एक्टिवेट हुआ है uan no, और जिनका नहीं हुआ है तो उनके लिए ये वीडियो है। तो देखिए गाइस, इसका भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, ये withdraw कैसे करते हैं और ये सारा कुछ मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। बट मैं आज आप लोग को सिखाने वाला हूँ active U A N, activate universal account number. तो कैसे करना है, सिंपली नीचे जाना है। तो यह में आप लोग को देखने को मिल रहा होगा इम्पोर्टेंट लिंक्स। तो यह में इम्पोर्टेंट लिंक्स के नीचे में आप लोग को देखने को मिल रहा होगा एक्टिवेट यूएन और उसके बाद नो your UN. अगर आपको देखिएगा, इसमें इसका फुल आप लोग को बता देता हूँ। यह में आप लोग देख सकते हो, अगर आपका uan no पता नहीं है, आपको पता नहीं है, तो गाइस आप लोग यहाँ से जान सकते हो। तो नो your UN, और यह में direct U A N allotment by employees और death claim filing by beneficiary, U A N allotment for existing P F. तो देखिए गाइस, मैं अभी आज आप लोग को सिंपली एक्टिवेट यूएन पर ही जाके आप लोग को दिखाऊंगा, जो कि uan no अगर आपका एक्टिवेट नहीं है तो आपको क्या करना होगा। तो सिंपली ये ये वाला ऑप्शन पर एक्टिवेट यूएन पर क्लिक कर देना है। एक्टिवेट यूएन पर क्लिक कर देने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा अभी इस तरीके का इंटरफेस। तो सबसे पहले देखिए गाइस, आपको ज़्यादा जल्दी आपको नहीं करना है, यहाँ में आपको पहले अच्छे तरीके से समझना है और उसके बाद ही आप लोग करिए। तो देखिए गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ में कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है, तो ये आपको पढ़ना है, रीड करना है, इसको फुल रीड करिए और अच्छे तरीके से समझना है और उसके बाद ही यहाँ में आपको दे देना है। जो कि यहाँ में देखिए गाइस, ऐसे तो U A N number, Aadhaar number, name, date of birth, mobile number देना होगा, बट आपको यह में नेम, आधार नंबर जो कि होता है और U A N number, date of birth, तो ये किस तरीके से देना है तो इंस्ट्रक्शन में लिखा होता है। तो पहले आपको फॉर्म, जो भी फॉर्म आप लोग फिलअप करते हो तो उससे पहले आपको उसका इंस्ट्रक्शन अच्छे तरीके से रीड करना चाहिए। तो मैं ज़्यादा आप लोग को ये प्रीफर कर रहा हूँ, क्योंकि इस इंस्ट्रक्शन पढ़ देने के बाद आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो देखिए गाइस, आपको यहाँ में बोला गया है वन नंबर पर U A N of member. First में आपको the following information being entered should be as per E P F O records. तो क्या क्या आपको यहाँ में इंटर्ड करना होगा यहाँ में, तो देखिए guys, U A N universal account number of member, company ये प्रोवाइड करती है uan no. जब आप लोग पहले कंपनी में जॉब करने के लिए जाओगे तो उसी समय आपका पीएफ आना शुरू हो जाएगा और पीएफ कटना शुरू हो जाएगा, और वही वही मनी आपको बाद में सिक्स मंथ बाद में आप लोग को क्लेम करके फिर से निकाल सकते हो उसको। तो यही प्रोसेस है। और उसके बाद uan no आपको दे देना है uan no activate करने के लिए पहले। उसके बाद यहाँ में बोला गया है members Aadhaar number, name, date of birth should be as available in E P F O records. तो E P F O records में जो भी ये में डेटा रिकॉर्ड हुआ है, date of birth, name, Aadhaar number, तो मेंबर का, तो वो सब कुछ आपको यहाँ में वही ए टू जेड आपको लिख देना है। उसके बाद यहाँ में फिर से बोला गया है member should have a valid mobile linked with Aadhaar number as per U I D records. बाद देखिएगा आपका मोबाइल नंबर उस आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए, जो कि वैलिड मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। करते समय आपका मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा, जो नंबर आधार कार्ड में लिंक हुआ है उसी नंबर पर। तो देखिएगा इस अभी यहाँ में क्या करना है, आधार नंबर दे देना है सिंपली। और उसके बाद यहाँ में नेम बोला गया है और यहाँ में आपका नेम दे देना है। तो देखिए इस members Aadhaar number, name, date of birth should be same as members Aadhaar details. तो देखिए इस आधार कार्ड में जो नेम है, जो डेट ऑफ बर्थ है, जो आपका फुल नेम है, मोबाइल नंबर जो आपने दिया है आधार कार्ड बनाते समय, तो वो सारा कुछ ए टू जेड जैसा का वैसे आपको यहाँ में फिलअप कर देना है। तो नेम दे दीजिए, यहाँ में यहाँ में आधार नंबर दे दीजिए, उसके बाद यहाँ में नेम दे दीजिए, आधार कार्ड में क्या नेम नेम है वही नेम आपको दे देना है। उसके बाद आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ में सिंपली सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ में मोबाइल नंबर दे देना है इस तरीके से। तो देखिएगा ये आधार कार्ड कैलेंडर आएगा यहाँ में डेट ऑफ बर्थ में, तो कैलेंडर में आप लोग को चूज करना होता है, वो आप लोग अपना हिसाब से करिए। उसके बाद मोबाइल नंबर दे देना है यहाँ में। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको यहाँ में कैप्चर दिखाई देगा, तो ये कैप्चर सिंपली आपको यहाँ में फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ में आपको बोला गया है, ये भी आपको पढ़ लेना है एक बार। I hereby consent to provide my Aadhaar number, one time pin, O T P data for Aadhaar based authentication for the purpose of establishing my identity and I agree to share my basic details as available with Aadhaar for the purpose of activating U A N. तो देखिए गाइस, uan activate करने के लिए आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा और ओ टी पी जाने के बाद आपको यहाँ में I agree पर क्लिक कर देना हो कर देना होगा। यहाँ में सिंपली आपको I agree पर क्लिक करना होगा। उसके बाद ही आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा। तो सिंपली इस पर इस तरीके से टिक मार्क लगा देना है और उसके बाद यहाँ में यहाँ में देखिएगा इस नीचे में गेट ऑथेंटिकेशन पिन है, तो इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो ऑथेंटिकेशन पिन पर क्लिक कर देने के बाद आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पर ओ टी पी जाएगा और वो ओ टी पी आपको देने के बाद आप लोग इजीली आपका uan number activate हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपका uan number E P F O का uan number activate हो, होता है गाइस। तो I hope guys आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि गाइस मैं इसी तरीके का वीडियो और भी लाता रहूँगा और आप लोगों को हेल्प करता रहूँगा। चलिए गाइस, जय हिंद, जय भारत। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।